दोस्तों HAL की तरफ से एरो इंडिया 2023 में अपने सुपरसोनिक ट्रेनिंग फाइटर जेट को दिखाया गया है, जिसका नाम HLFT 42 है, यानी Hindustan leading fighter trainer. HAL की तरफ से अभी तक इस फाइटर जेट की कोई भी स्पेसिफिकेशन रिवील नहीं की गई थी, लेकिन अब इस फाइटर जेट की सभी स्पेसिफिकेशन रिवील हो चुकी हैं। HAL की तरफ से बताया गया है कि जो हमारा HLFT training aircraft होगा उसको हम HF-24 मारुत के डिजाइन पर बना रहे हैं। HF-24 मारुत वही बॉम्बर एयरक्राफ्ट है जिसने 1971 की जंग में पाकिस्तान की हालत खराब कर कर रख दी थी। जब भारत और पाकिस्तान के बीच लोंगेवाला में लड़ाई हुई थी तो उस समय HF-24 मारुत ने हैवी बॉम्बिंग कर कर पाकिस्तान के टैंकों के चीतड़े उड़ा दिए थे। HF-24 मारुत ने अपनी 23 साल की सर्विस में पाकिस्तान को घुटनों पर ला दिया था और उस समय सोवियत यूनियन के बाहर ये एशिया का सबसे ज्यादा पावरफुल एयरक्राफ्ट था। और जो फीचर हमारे HLFT 42 में आएंगे वो तेजस फाइटर जेट से ज्यादा एडवांस होंगे, लेकिन ZBF fighter jet से थोड़ा कम एडवांस होंगे। इसको आप सिंपली ऐसे समझ सकते हैं कि जो हमारा हिंदुस्तान लीडिंग फाइटर ट्रेनर होगा वो तेजस फाइटर जेट और ZBF fighter jet के बीच का फाइटर जेट होगा। HLFT 42 की अगर स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो ये तेजस फाइटर जेट से साइज में बड़ा होगा और ये अपने साथ में तेजस फाइटर जेट से ज्यादा हथियार ले जाने में सक्षम होगा और इसके अंदर तेजस फाइटर जेट से थोड़ा ज्यादा वजन होगा। HLFT 42 14 मीटर लंबा और साढ़े सोलह टन भारी फाइटर जेट होगा। इसके अंदर हथियारों को लगाने के लिए 11 हार्ड पॉइंट लगे होंगे। वहीं पर अगर तेजस में देखा जाए तो तेजस में केवल 8 ही हार्ड पॉइंट हैं। HLFT 42 range के मामले में भी तेजस फाइटर जेट से आगे होगा, क्योंकि इस एयरक्राफ्ट की फ्यूल कैपेसिटी भी बढ़ाई गई है और HLFT 42 में ऐसा रडार लगा होगा, साथ में electronic warfare suite, infrared search and track system जैसे एडवांस फीचर हमारे HLFT 42 में आने वाले हैं, जिससे ये ट्रेनिंग फाइटर जेट 4.5 जनरेशन का ट्रेनिंग फाइटर जेट होने वाला है। और इस ट्रेनिंग फाइटर जेट की एक खास बात यह भी होगी कि इस ट्रेनिंग फाइटर जेट की मदद से हम अपने पायलट को भी ट्रेन कर सकेंगे, साथ में जरूरत पड़ने पर इसी फाइटर जेट की मदद से दबाकर बॉम्बिंग भी की जा सकेगी। HAL की तरफ से इस फाइटर जेट को स्पेशली दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करने के लिए बनाया जा रहा है, क्योंकि आज भी बहुत से देश ऐसे हैं जो महंगे महंगे फाइटर जेट को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इसीलिए ही HAL की तरफ से HLFT 42 को बनाया गया है, जो ट्रेनिंग फाइटर जेट होने के साथ साथ कॉम्बैट फाइटर जेट भी होने वाला है। और अब आप कमेंट कर कर बता सकते हैं कि HAL का आपको HLF 42 training fighter jet कैसा लगा।